नया दिन है नया सवेरा और एक नई जिन्दगी क्या आपके विजनस में आपको मनाफ़ा होगा क्या आप जिस पार्टनर को महीनों से ढून रहे हैं आज आपको मिलेंगे या आपका YouTube चैनल पूरी दुनिया देखेगी आपकी हेल्थ कैसी रहेगी आपके आप जिस प्रमोश इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीज़ेगा ताकि उन्हें भी पता लगे कि उनका दिन कैसे जाने वाला है आपका दिमाग आज तेजी से काम करेगा जिसका उभ्योग आप भविशे की योजनाय बनाने में करेंगे अगर आप केवल अपने लक्षों पर ध्यान दें तो बाकी सब कुछ खुद ही योजना अनुसार होता चला जाएगा कभी कभी आपको अपनी बुद्धी का पूरी तरह से उप्योग करना चाहिए अपना आत्मविश्वास बनाए रखें इससे आप अपनी हर समस्या को हल कर लेंगे कुमारों, आज आप आउनलाइन किसी से मिल सकते हैं लंबी दूरी पर रहने वालों के बीच रिष्टा बनने की पूरी संभावना है आगे बढ़ें और खोज जारी रखें जिसके साथ बात कर रही हैं उसके बारे में सावधानी रखें किसी अजनबी से मिलना आपकी सुरक्षा का संकेत नहीं है सुरक्षित रहकर आउनलाइन पर मेल जोल बढ़ाएं आज आपको अपने करियर के संबंध में किसी निपुन सलाहकार की सलाह की जरूरत होगी सलाहकार का चुनाव करते समय सावधान रहें कहीं आपको कोई गलत सलाह ना मिल जाए वित्त से संबंधित कुछ बातों को जानने के लिए आप किताबों, अखबार या फिर इंटरनेट का साहरा लेंगे साथ ही आप अपनी उन्नती के लिए सलाह लेना चाहेंगे आपके लिए आज का दिन भाग्यशाली है कहीं से पैसे आएंगे आपकी लोटरी खरीदने में रुची नहीं है तो अगले कुछ दिनों में आप जो गाड़ी और संपत्ती खरीदना चाहते हैं ध्यान रखें कि उसमें आपका भाग्यशाली नंबर जरूर हो आज के दिन कुछ बज़त हो सकती है कहीं से अत्रिक्त रकम भी आने वाली है किसी भी वाहन को चलाते समय आज आपको बेहत सावधानी बरतने की जरूरत है वरना दुरगटना हो सकती है आज आपको सड़क दुरगटना में कोई चोट भी लग सकती है पैदल और वाहन चलाते समय आपको बेहत सतर्क रहने की आवशक्ता है और ध्यान रहे आप रोड पर यातायात के नियमों का भी पालन करें आज आपको शायद अपने परिवार के किसी सदस्य के द्वारा लिया गया निर्णय सही ना लगे इस निर्णय का असर आप पर भी पढ़ सकता है लेकिन आप इस थिती में नहीं है कि इसको बदल सकें इसलिए अच्छा यही होगा कि आप इसकी शिकायत ना करके इसे यूँ ही स्विकार कर लें ध्यान रखें कि कुछ लड़ाईयां बिना लड़े भी जीती जाती है प्यार भरी जिंदगी में आज वादा करने का दिन है अपने साथी के साथ जीवन का भरपूर आनंद उठाएं साथी का सच्चा प्यार आपको अपना बीता हुआ समय भुला देगा तथा प्यार के नए आयाम पर ले चलेगा आप महसूस करेंगे कि आपको सच्चा प्यार दिल की गहराईयों से चाहने वाला सच्चा साथ ही मिल गया है आप इस रिष्टे को और अधिक मजबूत करने की भरपूर कोशिश में लग जाएं क्योंकि ऐसा अफसर बार बार नहीं मिलता है आज के दिन को भरपूर जीएं विक्रे या विपणन क्षेत्र के व्यक्तियों पर अपने पिछले काम वह अधिकारियों का दबाव रहेगा आज बदलाव के रूप में थोड़ा सा आराम किया जाना चाहिए बीमा क्षेत्र के लोगों के लिए आज दिन बहुत अच्छा है हाल में दिखावा और ठाट बाट पर खर्च करने के कारण आज आपको नकदी की कमी खलेगी इसके चलते आज कोई कर्च ले सकते हैं आज आप पीछे रहें दोस्तों को ही खर्च करने दें पिछली गल्तियों से सीखें खर्च पर लगाम रखें कुछ तो भरपाई होगी अगर आप किसी यात्रा पर जा रहे हैं तो रोड पर आपको ज्यादा सावधान होकर चलना होगा आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा ताकि आपको रास्ते में पेट से संबंधित कोई समस्या ना हो जाए आज आपको पेट से संबंधित कोई बीमारी हो सकती है इसलिए जो भी खाएं उस पर ध्यान दें आपको अपने खान-पान को लेकर बहुत सतर्क रहने की आवशकता है आज आपका ही दिन है क्योंकि आज सब की नजरें आपके आकरशक व्यक्तित्व पर ही रहेंगी आज आपकी योग्यताओं वो सफलताओं के लिए आपको पहचान मिलेगी आज आप अपने प्रियजनों के साथ वक्त गुजारेंगे इस अफसर का पूरा लाब उठाएं अपने साथी के लिए योग्य उपहार की खोज आपके प्यार को और अधिक बढ़ाएगी अपनी योग्यता एवं समझदारी से अपने साथी को इस बात की अनभूती कराने से नहीं चूपना चाहिए कि आप उसके प्रतिक कितने वफादार है अपने दिल की चाहतों को अपने साथी के समक्ष रखने में न हिचक चाएं बैंकिंग के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए आज का दिन शुब है अतरिक्त दायत्व और पदभार के कारण आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा आपको अपने काम में सराहन मिलेगी इन सभी सकारात्मक बातों का लाब अपने भविश्व को बनाने में किया जाना चाहिए अपने खर्चों पर नियंत्रन लगाएं सिर्फ खरीदना है इसलिए खर्चते रहने की बात को काबू में लाएं आज आपको ये भी लगता है कि आपके पास कुछ धन है जिसे खर्च करना जरूरी है और आप खरीदारी पर निकल पड़ेंगे आज का दिन स्वैम के विशे में विचार करने का है यदि आप अपने लिए कुछ करना ही चाहते हैं तब अपने दोस्तों के साथ समय बिताते हुए संतुलित खरीदारी कीजिए आज भी मानसिक चनाव रहेगा आज का दिन चुनोती पून्ड रहेगा आप चिंता न करें और अपने को किसी रुची से भरे कारे में लगाएं आज का दिन उन विद्यार्थियों के लिए शुब है जिन्होंने चात्रवित्ती के लिए आवेदन किया हुआ है ये अच्छी सूचना आपको अपने शैक्षनिक उद्देशों को प्राप्त करने की प्रेरणा देगी आप इस समय शायद विदेश जाने की सोच रही हैं इन सकारात्मक अवसरों का पूरा लाब उठाएं अपने मन की चाहतें अपने साथी को बताने से आपके संबंध में नई जानाएगी ये ना सिर्फ आपको उस भारी बोज से छुटकारा दिलाएंगी जो आप अपने दिल पर लेकर घूम रही हैं बलकि प्यार दिखाने का रास्ता भी खोलेंगी आपके संबंध को साफ बाचीत से बहुत फाइदा पहुँचेगा यदि आप नौकरी बदलने की सोच रही हैं तो इसके लिए काफी सारी योजनाय बनाने की आवशक्ता है यदि इस निरने को थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया जाए तो ज्यादा सही होगा आपके वर्तमान कार्याले में आपको सहकर्मियों का भरपूर सहयोग मिला है साथ ही किसी प्रभावी व्यक्तित्व का साथ भी अपने फैसले को और प्रभावशाली बनाने के लिए अपने लखी नंबर का इस्तेमाल कीजिए कोई बड़ी खरीदारी कर रही है तो उसके दस्तावेजों का भी अपने लखी नंबर से मिलान कराईए इससे आप फाइदे में रहेंगे और कहीं से पैसा आता भी दिखेगा योग विशेशग्य द्वारा दिये गए बहुमूल्य टिप्स आपके लिए लाबगारी सिद्ध होंगे ध्यान रहे आप कुछ समय निकाल कर आराम जरूर करें आराम करते समय आप तनाव को अपने कंधों से निकाल फेंकें और इस समय आप अपने विचारों को भटकने न दें ऐसा नियमित करने से आपको आराम मिलेगा और उर्जा भी बढ़ेगी राशे सिंग ओवर्वियू आज आपको ये जानकर बहुत बुरा लगेगा कि जिनको आप अपना दोस्त समझते थे वही पीट पीछे आपकी बुराई करते हैं ये सब सुनकर आप अपना आपा ना खो बैठें बलकि शान्ती वर धैरी से परिस्तिती को संभालने की कोशिश करें इन लोगों से बात करें और ये जानने की कोशिश करें कि आपके रिष्टे में खटास का क्या कारण है आज आपको अपने फॉलादी इरादों से अपने साथी के बारे में आवांचित विचारों को निकाल देना चाहिए आपस में व्याप्त गलत पहमियों को मिटाने का भरसक प्रयात्न करें जिससे आपसी प्रेम वह समझदारी बढ़ सके आज आपको लोगों से मिलते रहना चाहिए इससे आप कई महतुपूर्ण लोगों से संबंध कायम कर सकेंगे अपनी संस्था के बड़े लोगों से मिलने में न हिचकें वो आपके साहस की प्रशंसा ही करेंगे यदि आपकी विदेशी संस्थाओं से साजयदारी है तो समय अच्छा है अपने व्यापार और शिक्षा के विस्तार में इस मौके का इस्तिमाल करें अपना होसला बनाए रखें आप पाएंगे कि आपको आपकी मेहनत का फल मिल रहा है आज आप अपनी स्वास्त संबंधी क्रियाओं पर ध्यान देंगे आज आप योग और ध्यान के बारे में सोचेंगे जिससे आपका मानसिक स्तर सुधरेगा आज आप ताजा खाना खाने पर ध्यान देंगे ताकि आप संतुलित आहार ले सकें आप अपने मित्रों के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे ताकि आपका मूड अच्छा बना रहे आज आप जीवन के हर स्तर पर अच्छा महसूस करेंगे अगर आपको लग रहा है कि आपके परिवार के सदस्यों के बीच कोई तनाव चल रहा है तो आपको उस समस्या को जड़ से उखाड फेकने की कोशिश करनी चाहिए रिष्टों के बीच कड़वा हट पैदा ना होने दें आज आप पूरा ब्रयास करें कि सब परिजन एक दूसरे के साथ प्यार से रहें और एक दूसरे पर भरोसा करें राशिकन्या रुमैंस रुमैंस की दुनिया में आज सबर ही सब कुछ है आप महसूस करेंगे कि आपका गुस्सा आपसे वो चीज़ें कहलवा रहा है जिनको लेकर आप बाद में पच्चताने वाले हैं आज आपका गुस्सा बहुत देर तक नहीं टिकेगा पर गुस्से के वक्त कहे गए कुछ अनुचित शब्दों का असर काफी दिनों तक रहेगा आज आपका लक्ष होना चाहिए अगर कुछ अच्छा कहने को नहीं है तो चुप रहो राशिकन्या करियर नई नौकरी के बारे में अभी आप कोई निर्णय नहीं ले पा रहे हैं कि क्या करें ध्यान रखें कि अगर आप अपने गुस्से पर काबू नहीं रखेंगे तो आपको व्यावसाई क्षेत्र में परिशानी का सामना करना पड़ सकता है ध्यान से सोचें और अपने भविश के उद्देशों को अपने सामने रखें कुछ नया आजमाने से भी परहेज ना करें वास्तव में आज आपको निश्चित रूप से पुरानी पैत्रिक संपत्ती, जमीन जायदाद या आभूशन के रूप में प्राप्त होगी ये आपके द्वारा कमाया हुआ धन नहीं है, अतह ये आपके लिए एक आकरशक इनाम है इस आकरशक तोहपे की सराह ना करें, क्योंकि ये आपकी आर्थिक सिती में सुधार लाएगा मदिरापान से दूर रहें, हो सकता है आज आपको मानसिक तनाव रहें, इसलिए शराब के बारे में ना सोचें घर पर ही रहकर आराम करें और खुद को बुरी आदतों का शिकार ना बनने दें आज आपके घरेलू जीवन में कुछ उतल पुतल हो सकती है, लेकिन परेशान ना हो, जो होगा अच्छे के लिए ही होगा घर पर महमानों के आने से शोर तो बढ़ेगा ही, खुशियां भी बढ़ेंगी अगर उनके साथ मजे करने के लिए आपको अपनी रात की नींद भी गवानी पड़े, तो भी तयार रहें और एक दूसरे के साथ का पूरा आनन्द उठाएं आपका सुन्दर शारिदिक धाचा आज किसी को बहुत ज़्यादा अकरशित करेगा, पर आप उसके प्रती उचित प्रतिक्रिया देने में असमर्थ होंगे, बलकि आप दो कदम पीछे हटना चाहेंगे आप ये सोचने को विवर्ष होंगे कि इस नए रिष्टे से मैं क्या पाना चाहता हूँ, आप निरणे लेते वक्त असमंजस में रहेंगे आज कोई खास काम या आकर्शक योजना आपको सारा दिन घेरे रहेगी, आपका सारा दिन इस बारे में सोचने में ही निकल जाएगा, इसके पूरा करने में आप अपनी सारी मेहनत लगा देंगे आज का दिन गाड़ी खरीदने के लिए अच्छा नहीं है, इसलिए आपके लिए सलाह यही है कि आज नहीं गाड़ी की खरीददारी ना करें आज खरीदी गई गाड़ी आपके तनाव और चिंता का कारण बन सकती है इसलिए गाड़ी खरीदने की योजना अभी टाल दें आज आप उदास हो सकते हैं चुनोतिया भी होंगी परंतु आप अपना मूड बनाए रखें और अच्छा महसूस करने की कोशिश करें आज के दिन को बीतने दें कल फिर नई शुरुवात होगी राशिवरिश्चिक ओवर्विव आपकी शायद किसी उच अधिकारी के साथ न बनें लेकिन आपके लिए अच्छा होगा कि आप अपनी समझ और कूट नीती से अपना काम निकल वा लें आप अपनी बात उनको अच आप अत्रिक्त खुशी में मगन होकर अपने साथी के लिए कुछ कर गुजरने की स्थिती में हैं इन दिनों आप दोनों ही रोमैंटिक मूड में मगन हैं आज के दिन अपने साथी को कोई उपहार भेंट में दीजिए राशिवरिश्चिक करिया नवीन काम के साथ धेर सारे उत्तरदायत्व भी सामने आएंगे आपको संस्थान के प्रतिमान के साथ चलने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी संस्थान के किसी तकनीकी काम में आपकी प्रतिभा का परिचय मिलेगा यदि कड़ी मेहनत से काम करेंगे तो आप एक विजेता क इस वक्त आपके लिए बाजार में पूझी निवेश करना बहुत लाबदायक है। फिर भी आप बहुत ही बुध्धिमत्ता पून्ण एवं शोध पून्ण तरीके से इस अवसर को ग्रहन करें। पहले आप अपने पूरे पूझी निवेश के प्रारूप के बारे में सोचें कम लाब एवं लंबी अवधी के लिए किये गए निवेश विवसाई के लिए अच्छे आधार तै कर सकते हैं। आज आपको डॉक्टर के पास जाच के लिए जाना चाहिए। हो सकता है आप ठीक हों मगर फिर भी आपको जाच करानी होगी। क्यों ना आज ही दाथ के डॉ पाई करा सकें। जो भी फैसला आप आज लेंगे वो आपके भविश्य में लाबदायक होगा। राशिधनो ओवर्विय। आज आपको लगेगा कि आप बहुत भाग्यशाली हैं। आपके आसपास के लोगों को भी ऐसा ही लगेगा। आज आप अपने परिवार वकार्या के लोगों के लिए भी भाग्यशाली साबित होंगे। इस अफजर का फायदा उठाते हुए दूसरों की मदद करें। वो आपको इसके लिए सराहेंगे। राशिधनो रोमैंस। आज आप ये जान सकते हैं कि आपको प्यार हो गया है। जीवन अब अलग और सब कुछ ता हो सकता है। याद रखें कि एक दूसरे की देख भाल के प्रयास आपके संबंध में आगे के लिए नई जान डालेंगे। राशिधनो करिया। आप लगातार अपने करियर को आगे बढ़ाने का प्रयास करते रहेंगे। लेकिन ध्यान रखें कि इसके लिए आप ऑफिस मे बहुत ज्यादा काम करना शुरू ना कर दें। आप पर काम का बोज बहुत बढ़ गया है और आप कुछ ठका हुआ समहसूस करने लगे हैं। संतुलन बना कर रखें। अगर जरूरत हो तो काम को पूरा करने के लिए आप थोड़ा और समय भी मांग सकते हैं। राशिधनो यदि आप पूंजी निवेश के लिए अपने इलाके में अचल संपत्ती खरीदना चाहते हैं तो आज ही उसका निरने कर लें। जमीन चायदात पर किया गया खर्च आगे चल कर बहुत ही फायदेमन साबित हो सकता है। इससे अचानक धन वर्षा भी हो सकती है। ऐसे आप वही भोजन खाएं जो आपके लिए उचित है और व्यायाम भी करें। कोशिश करें कि तनाव ज्यादा ना लें। योग और ध्यान केंद्रित करने जैसी प्रतिक्रिया अवश्य करें। इससे आप एक दम फिट रहेंगे। राशी मकर ओवर्वीव। चोटी चोटी बातों पर आज आपकी अपने परिजनों से अनबन हो सकती है। आज आप अपने आपको शायद अकेला सा महसूस करें। आज आप महसूस करेंगे कि आपकी रुचियां आपके परिजनों की रुचियों से बिलकुल अलग है। आपके घर के बड़े बुजर्गों को आपकी आप आज किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जिनका अपने माता-पिता से परिचेक कराने में आपको कोई संकोच नहीं होगा। आपकी पसंद पर आपसे भी ज्यादा आपके अभिभावक खुश होंगे क्यूंकि वो पार्टनर आपके साथ-साथ आपके घरवालों की भी खातिर करता है। आप इस रिष्टे को आगे बढ़ा सकते हैं और शादी की तैयारी शुरू कर सकते हैं। आज आप अपने कार्याले में तनाव पूर्ण माहौल पाएंगे। आप अपने आपको शांत रखें वरना इसके कारण परिशानी आ सकती है। तैय कर लें कि आपको जानकारी है कि आपने अपनी सभी मूल्यवान वस्तुएं कहां कहां रखी हैं। तथा उन्हें असावधानी से ना रखें ताकि उसके नुकसान से आपको पच्चतावा ना हो। कोई सामान एक जगह से दूसरी जगह रख रही हैं तो जल्दी से उसक आपको सेहत को लेकर सावधानी बरतने और नियमित व्यायाम करने की आवशकता है। ज्यादा महनत वाली व्यायाम करें ताकि आपका पसी ना निकले। अपना ध्यान व्यायाम में लगाएं। इससे आप खुद को उरजावान महसूस करेंगे। हो सकता है शुरुवात में आप थकावट महसूस करें, मगर बाद में आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी सेहत बेहतर हो रही है। आज आप घर में जगड़ा कर सकते हैं, अपने उस्से पर काबू रखें ये जगड़ा घर की साफ सफाई या घर की जिम्मेदारियों को लेकर हो सकता है जगड़ा करने से बचें और अपने घर की शांती बनाए रखें आपके शांत वो रोमैंटिक जीवन में अपने साथी के साथ कुछ मदभेद हो सकते हैं इन अवांचनिय परिस्थितियों से निबढने के लिए यदि आप अपने साथी को प्यार भरी निशानी देंगे तो वह अचूक इलाज सावित होगा जिससे आप सी प्रेम फिर से उमंगे भरने लगेगा व्यापारिक प्रबंधकों के लिए आज का दिन शुभ है आपको कम्पनी में एक उच्च पदशी ग्रही मिल सकता है इसके साथ ही उत्तरदायत्व और काम के बोज के लिए तयार रहना होगा आज आपको सही संभाशन कला का लाब मिलने वाला है आपको सही सेहत के लिए अपने काम के तनाव को लेकर कुछ करना होगा राशिकुंब, फाइनांस व्यवसाए में धीमी गती से काम का चलने के कारण आप आर्थिक रूप से तनाव में घिर सकते हैं लेकिन चिंतित होने से अच्छा है कि अपने व्यवसाए में सुधार करने की कोशिश करें कई सारी योजनाएं जो अधर में लटकी हैं उन्हें पूरा करने के लिए सबसे जरूरी है कि आप पहले इसके लिए सावधानी पूर्वक योजना बनाएं आपके लिए अच्छा रहेगा कि कोई नया काम शुरू करें इस से पहले उन्हें जरूर पूरा कर लें जो पहले से ही हाथ में है संभल कर चलेंगे तो अपने आर्थिक लक्ष को भी पूरा कर लेंगे जो भी हो अच्छे परणाम के लिए अपनी नीतियों को भी थोड़ा बदलना होगा आज आप थोड़ी सी थकावट महसूस कर सकते हैं आज आप घबराए हुए हैं और इसका कारण ढूनने में भी असमर्थ हैं आप वजा ढूनने की कोशिश न करें आराम करें और गहरी सांसे लें ताकि आप हर समय अच्छा महसूस करें ये वक्त गुजरते ही आप फिर से पहले जैसी स्थिरता महसूस करेंगे आप अपनी जान पहचान के जरिये अपने व्यावसाइक और सामाजिक जीवन में सफलता पाएंगे इस रिष्टे को बनाए रखें क्यूंकि इस से आपके जीवन में बहुत से बदला आवाएंगे आप उनको अपनी मदद के लिए धन्यवाद कहना न भूलें आज आप आनंद प्राप्त करने की भावना के कारण सभी का ध्यान अपनी और आकर्षित करेंगे कार्याले के किसी साथी से मजाक में कुछ ऐसी बात हो सकती है जिसका पच्तावा आपको आने वाले दिनों में रह सकता है पदोन्नती के साथ उत्तरदायत्व भी आपके साथ हैं इस जिम्मेदारी से आपका आत्म विश्वास वज्जिग्यासा बढ़ेगी आपको सबसे ज्यादा प्रबंधगिय उत्तरदायत्वों और सकारात्म विश्वारों की जरूरत होगी इसी के साथ अपनी सीमाओं को बढ़ाते हुए कल का मार्ग प्रशस्त करें आज आमदनी कम खर्चा जादा है यहाँ तक की खर्च आपकी कमाई से भी जादा हो सकता है जरूरी है कि अपने खर्च का एक बार लेखा जोखा ठीक से निकालें नहीं तो स्थिती चिंता जनक भी हो सकती है तैगर लें कि पाउं उतना ही फैलाना है जितनी लंबी चादर है आज आपको सुरक्षित खाना और बचाव के सुरक्षित तरीके इस्तिमाल करने पड़ सकते हैं इसलिए आप अपने परिवार वालों को किसी बीमारी या संकर्मन से दूर रखें ध्यान रहे आप ज्यादा तापमान और ज्यादा भीड़ वाली जगह ना जाएं आप छोटी छोटी बीमारी जैसे कफ और कोल्ड को थोड़ा सा दिमाग लगा कर दूर भी कर सकते हैं इसी के साथ हम अलविदा लेते हैं तो आप अपना ध्यान रखेगा खुश रहेगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपकी राशी कौन सी है मैं भी देखो ज़रा मेरी राशी किसके साथ मिलती है धन्यवाद